हलो फ्रेंग्स दिस इस राज वालकम टू फिटनेस हाट स्टार फ्रेंग्स आज मैं आपर आपको स्कॉर्ट के स्टैंसिस के बारे में बताने जा रहा हूं जो की आपके लिए जानना बहुत ही नैसेसरी है लेकिन अपने लेक्स के कौन से मसल्स को उनको ट्रेंग करना है स्कॉर्ट के लिए उसके लिए कौन सा पोस्चर प्रेफर करना है इसका नॉलेज उनको नहीं होता है जैसा कि आपको पता है स्कॉर्ट बहुत ही important exercise है जो हमारी body के lower parts को train करती है लेकिन स्कॉर्ट करने से पहले आपको उसके different stances के बारे में पता होना चाहिए मतलब कि उसके different postures के बारे में पता होना चाहिए कि आप किस posture में कौन से muscles को train करोगे तो friends मैं यहाँ पर आपको mainly three squats के stances के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आपके legs की different muscles को train करेंगे तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यह दिखाता हूँ कि इन three stances को perform कैसे करना है लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरा चानल सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब बटन पर क्लिक करें यह बिल्कुल free है उससे पहले पर क्लिक करेंगे झाल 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 वेल्कम बैक फ्राइंड्स जिसमें आपके फुल क्वार्ड मसल ट्रेन होते हैं याइंड लास्ट में मैंने सुमो स्कॉर्ड को परफॉर्म किया जिसमें आपके ग्लूट्स मसल ट्रेन होते हैं फ्रैंड्स मैंने मोसली जिम में देखा है कि लोग सुमो स्कॉर्ड को ही प्रफॉर्म करते हैं उनको लगता है इस पोजीशन में उनके थाइस के मसल मतलब की क्वार्ड मसल ट्रेन होते हैं लेकिन ये गलत ही, इससे उनके glutes muscle, मतलब की hips के muscle train होते हैं So friends, अब जब भी आपको अपने legs muscles को train करना हो तो उससे पहले आप squats के stances के बारे में पता कर लें जो की आपकी बहुत ही help करेगा Thank you friends for watching this video अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो like और share जरूर करें Thank you